नमस्कार फ्रेंड्स, मैं बी के दत्ता, मेरा YouTube channel railway mechanical info में आप सभी को स्वागत है। फिलहाल मैं खड़गपुर रेल यार्ड में हूं और इधर से आप लोगों को डेली कुछ कोशिश करता है कि कुछ सिखाने के लिए कुछ इस तरीके के वीडियो बनाए, जैसे कि आप लोग भी ऑल ओवर इंडिया में मेरा जो सी एन डब्ल्यू स्टाफ है और जो भी मेरा जो गार्ड है या तो ड्राइवर और असिस्टेंट ड्राइवर, इन लोग भी काम कर सके और जो दर्शक होता है उन लोगों को भी जानकारी लेने के लिए मैं इस तरीके के वीडियो बनाते हैं। आज इस वीडियो में मैं इसी तरीके के एक TROUBLE SHOOTING के बारे में बात करेंगे, जबकि कोई ट्रेन आपका लाइन में रनिंग ट्रेन स्टेटस में कभी भी कोई गाड़ी रनिंग में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, तो ये हो गया ENROUTE TROUBLE SHOOTING। तो ENROUTE TROUBLE SHOOTING में बहुत तरीका के प्रॉब्लम होता है कि कोई काउ रन ओवर हो जाता है कहीं और, जो कि हमारा चलती हुई सामान में कुछ खुल जाते हैं, या तो कहीं पाइप जो है कहीं बस्ट हो जाता है। तो इस तरीका के जो TROUBLE SHOOTING होता है उसके ऊपर मैं एक वीडियो मैंने अभी बनाएंगे, क्योंकि सेक्शन में जब गाड़ी चलते हैं और कोई कारण से गाड़ी रुक जाते हैं तो उस तरह में गाड़ी को बहुत डिटेंशन होता है, क्योंकि मैकेनिकल स्टाफ या तो कोई भी काम करने वाला आदमी उधर पहुंचते हैं और किस तरीके से काम करके सेक्शन को क्लियर करना है, मतलब नेक्स्ट टीएक्सआर पॉइंट तक वो गाड़ी को कैसे क्लियर करके लेके आना है अगर टीएक्सआर पॉइंट दूरी में है। तो आज मैंने सिखाएंगे कि एक रेक चल रहे थे और गाड़ी सडनली आपका BP प्रेशर का जो पाइप है वो आपका बस्ट हो गया, या तो आपका ये जो अंडर फ्रेम के नीचे में मेरा मेन लाइन जो होता है मेटल पाइप, आपका प्रेशर का दो पाइप, उनमें से अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ तो उनमें से आप कैसी काम करके आप क्या यूज़ करेंगे और किस तरीक़ा से आप उसको ऑपरेशन करेंगे, उसके बारे में मैं वीडियो बनाएंगे। Indian railway में जो एयर ब्रेक सिस्टम है उसमें दो प्रेशर आपको मेनली चलते हैं, सप्लाई लाइन है एक FP प्रेशर और एक BP प्रेशर, और यही दोनों प्रेशर को नियंत्रण करते हुए गाड़ी में ब्रेक लगते हैं और ब्रेक रिलीज होते हैं। चलिए आज मैंने डिस्कशन करेंगे कि एक चलती हुई गाड़ी में मेरा डिवीज़न में कहीं मेरा ये जो BP PIPE जो है, BP जो प्रेशर पाइप है, ये आपका बस्ट हो गया था। तो वो जो उधर अटेंड किया था सेक्शन में गाड़ी डिटेंशन हो रहा था, तो उनमें जो गार्ड एंड ड्राइवर इन लोग उस गाड़ी को निकाल के लेके आया सेक्शन क्लियर करके, लेकिन क्या करके लेके आया, क्या करना था और उसमें क्या नहीं किया था, उसके लिए मैं बात करेंगे। आप लोगों को भी क्या करना था आप लोगों को दिखाएंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और वीडियो अगर चैनल पर नया तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आप लोगों को बहुत ज़रूरत पड़ेगा। तो चलिए मैं वीडियो शुरू कर रहे हैं। फ्रेंड्स, आप लोग समझ गए होंगे कि मैंने जब पाइप बस्ट होने के बाद बोल रहे हैं या तो मेटल पाइप आपका फटने का बाद, ब्रोकन का बात बोल रहे हैं, तो BY-PASS का बात ज़रूर आप लोगों को याद में आ जा रहा है कि BY-PASS करना होगा। लेकिन आप लोग जानते हैं कि दो किस्म का BY-PASS होता है। एक होता है कि 25 मीटर या तो 26 मीटर का LHB गाड़ी के लिए, जो कि FP to FP, BP to BP bypass होता है। और एक है कन्वेंशनल जो यूनिवर्सल BY-PASS बोलता है, वो आपका BP एक मुंडी में रहेगा और एक मुंडी में FP का परमानेंट लगा रहेगा। तो मतलब वो आपका कन्वेंशनल ICF कोच में थे, जो कि आपका ICF कोच आपका सिंगल पाइप वर्किंग हो सकते थे, लेकिन LHB जो कोच है ये सिंगल पाइप वर्किंग नहीं होते हैं। इसीलिए ये लॉन्ग BY-PASS हर टाइम में लगाने का कोशिश करना चाहिए। अगर LHB गाड़ी में BY-PASS का बात बोले जा रहा है तो ये लॉन्ग BY-PASS के बारे में बोला जा रहा है कि ये P to A P connection होगा और BP to BP connection होगा, जो आपका इफेक्टिव कोच में जहां आपका फॉल्ट हुआ है एपी में, तो दूसरा आगे पीछू दूसरा गाड़ी से एपी टू एपी जाएगा अगर फॉल्ट होगा एपी में। अगर BP PIPE में कुछ हुआ तो जिस कोच में अफेक्ट हुआ उसके दो आजू बाजू जो कोच रहेंगे उसके BP टू BP कनेक्शन होंगे। जो ट्रेन के बारे में आपको बात कर रहा है कि वो आपका एन रूट में खड़ा हो गया था कहीं और वो आपका प्रेशर आपको इंजन इस तरफ में थे, आठ नंबर नौ नंबर गाड़ी के बाद में आपका बाईस कोच के थे, और इस तरफ में पकड़ लीजिए आठ नंबर, ये आठ नौ नंबर का जो ये है, ये इस तरफ इधर ये BP PIPE जो है ये फट गया था। स्टेशन में मैकेनिकल स्टाफ तो नहीं थे, लेकिन गार्ड एंड ड्राइवर लोग कोशिश किए थे, और वो गार्ड एंड ड्राइवर को एक ही बात में समझना चाहिए कि आप लोगों को अगर ऐसी होता है एक पाइप अगर आप जुगाड़ करके इसमें लगा सकते थे तो कोई झमेला नहीं था। अगर आपका ये अंदर में जो मेटल पाइप गया है इसके अंदर में अंडर फ्रेम के अंदर में उनमें अगर कुछ ब्रोकन होता है तो BY-PASS आपको लगाना एकदम ज़रूरी है, और नहीं तो रेक्टिफिकेशन करना कैसे भी करके ज़रूरी है। ट्रेन में मान लीजिए कि ये BP PIPE नहीं लगाने सका तो इसमें गाड़ी को तो मुझे सेक्शन से क्लियर करना है, उधर सीएनडब्ल्यू स्टाफ पहुंचा नहीं, लेकिन जो गार्ड एंड ड्राइवर उन लोगों ने कोशिश किया था, तो उन लोगों को कोशिश करना था यही कि गाड़ी में अगर कहीं इस रेक में आपका लॉन्ग BY-PASS होता तो उस लॉन्ग BY-PASS को आपका क्या करना था कि ये देखिए ये कोच जो है ये कोच आपका इफेक्टिव था, तो इसके आगे कोच से जो BP PIPE निकला है प्रेशर उसमें ये आपका इस तरह में लेके आना था। ये लॉन्ग BY-PASS आप लोग देखे होंगे कि लॉन्ग BY-PASS जो होते हैं इस कोच के उस बाजू में पाइप फटे थे और हमको आना पड़ेगा आगे वाला कोच के साथ में ये एफेक्टिव कोच के बीच जहाँ से मेरा प्रेशर आ रहा है, मतलब प्रेशर इस तरफ से आ रहा है, इस कोच तक प्रेशर ठीक से आए, इस कोच में भी प्रेशर ठीक से गए हैं, लेकिन उसके बाद में जो तीसरा नंबर कोच में जो जाएगा वो पाइप उसके आगे ये कोच का BP PIPE फट गया था। तो मुझे प्रयास करना था कि एक लॉन्ग BY-PASS BP का ये जो मुझे ये खोल देना है, BP PIPE को खोलने का बाद में इसको आपको सस्पेंशन हुक में लगा देना है इस कोच में, और ये प्रेशर मेरा इस, इस कोच से मेरा आ रहा है, और इधर मैंने आपका लॉन्ग BY-PASS का एक पाम एंड लगाएंगे और इसको अंदर से लेते हुए आपका इस तरीका के मैं ये long bypass BP to BP palm end इस तरफ से लेके जाएंगे, और जो लॉन्ग BY-PASS है उधर से लेते हुए इसमें से आपको इंस्टॉल करते हुए तार से बांध बांध कर इस पोर्शन से आपको अंदर घुसा देना पड़ेगा। उसके बाद में वो लॉन्ग BY-PASS आपका इधर निकल के आएंगे, और ये वाला आपका BP PIPE बस्ट हुआ था तो वो लॉन्ग BY-PASS का जो पाम एंड है ये आपका इस वाला पाइप से लग जाएंगे। ये जो कपल अभी देख रहा है ये वाला खोल के पाम एंड इस साथ में लगा देंगे। ये पाइप क्योंकि ये पाइप फटा था और इसमें आपका उस तरफ से जो पाइप आया है लॉन्ग BY-PASS तो इसके साथ में जोड़ देंगे। तो ये करने से आपको क्या हुआ, इस जो कोच है BP प्रेशर बिल्कुल इसमें आएंगे नहीं। अगला जो कोच है उस तरह से प्रेशर आ रहे थे, इसके अगला कोच से BP प्रेशर डाइवर्ट हो गया और ये आके ये आपका तीसरा नंबर कोच में BP प्रेशर चले गया। पीछे जितना भी गाड़ी है सब में BP प्रेशर आ गया और गाड़ी में ब्रेक के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, गाड़ी कोई केएमपीएच का अंडर भी नहीं होगा। बात बोलना जरूरी है कि जब भी कोई गाड़ी में अगर इफेक्ट होगा तो आपको पहला ये संबंधित बात में आपको देखना पड़ेगा कि ये जो बोस्टर जो सिस्टम है, ये बोस्टर में एयर स्प्रिंग है या तो आपका LHB कोच में आपका ये कॉइल स्प्रिंग है। अगर इसमें बोस्टर अगर एयर बेलो है तो अभी जो मैं बात करेंगे उसमें दिक्कत आ जाएंगे, सिक्सटी के एम पी एच के अंडर में आ जाएंगे। अगर आप लॉन्ग BY-PASS लगाते हैं तो कोई के एम पी एच इसमें नहीं आते थे। खाली इस कोच के जो ब्रेक पावर है, ब्रेक पावर आपको आइसोलेट हो जाते थे, गाड़ी कोई के एम पी एच में नहीं आते थे। लेकिन उस दिन क्या हुआ था मैंने अभी आप लोगों को डिस्कस कर रहे हैं। सेक्शन में गाड़ी खड़ा हो गए थे, वो मैंने बोल रहा है कि ये आपका पाइप फट गया था, पाइप रहने से अगर लगा देना सकते, लेकिन ये जो मेरा सी एन डब्ल्यू स्टाफ का ही काम है तो इनमें से जो आपका एल पी और आपको जो गार्ड ये सब काम करते हैं उन लोगों में से ये काम करना मैंने सुविधा नहीं है, उन लोगों से होगा भी नहीं। अगर कर सकते तो बहुत ही अच्छा काम करते कि एक पाइप जुगाड़ करके ये पाइप अगर लगा देते, क्योंकि रेक में मेरा जो मेरा लास्ट जो व्हीकल में एक पाइप तो पीछे में रहते हैं, वो पाइप अगर इमरजेंसी में खोल के इधर ला के BP प्रेशर का पाइप लगा देते तो कोई झमेला नहीं था। लेकिन उन लोगों के पास में जो टूल्स नहीं रहते, क्योंकि ये खोलने का लिए होता है, ये मेरा पास में पाइप रेंज जो है वो होना चाहिए, और भी कुछ ऐसे सारी सामान रहता है, नहीं होने के बावजूद उन्होंने जो गार्ड के पास में जो यूनिवर्सल कपलिंग जो कि FP और BP का पामेंट लगा हुआ था, एक तरफ BP और एक तरफ FP का पामेंट लगा हुआ था, इस तरीके के दिखते हैं, वो आपका जो BY-PASS कपलर वो लगाए थे। वाला कोच जो है उधर से प्रेशर आ रहे हैं, उधर आठ नंबर नौ नंबर गाड़ी में ये केस हुआ था, तो मतलब आठ नंबर गाड़ी तक प्रेशर ठीक ही था, नौ नंबर गाड़ी में भी ठीक ही था, लेकिन आके पाइप इधर फटा तो दस नंबर गाड़ी में पकड़ लिए जाएंगे, इधर से जाना बंद हो गया। तो उस दिन जो किया था ये काम गार्ड ने, मैं रिपोर्टिंग लिया था, तो उन्होंने जो काम किया था अभी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा। उन्होंने इधर एक BY-PASS लगाए थे और मैं और उस तरफ में एक BY-PASS लगाए थे, किस तरीके से लगाए थे अभी बता रहे हैं। जब ट्रेन में डिफेक्ट हुआ था, पाइप उस तरफ का फट गया था, BP प्रेशर का पाइप, तो आपका इस अगला कोच का उस जंक्शन में, तो उन्होंने जो गार्ड के पास शायद लॉन्ग BY-PASS नहीं थे, उसीलिए वो यूनिवर्सल BY-PASS लगाए थे, तो उनको आना पड़ेगा। देखिए इस कोच का उस एंड में पाइप फटे थे, तो मैंने इस कोच के इस एंड में आया और इधर से तो मेरा BP प्रेशर तो रन हो ही रहा। यूनिवर्सल BY-PASS में दो आपका इस तरीके का कपलर लगेंगे, जो कि एक आपका देखिए ये कोच में आपका उस तरफ में पाइप फट गया, लेकिन इधर ठीक था। दोनों को अनकपल करना होगा, ये दोनों को पामेंट को अनकपल करना पड़ेगा। और किस तरीके से करना है देखिए, ये जो मेरा जो यूनिवर्सल BY-PASS है उनके इधर मैंने ये खोल देंगे और ये एपी का भी ये पामेंट खोल देंगे, दोनों को अनकपल करना है। और इधर क्या करना है, मुझे यूनिवर्सल BY-PASS का जो BP प्रेशर का जो पॉइंट है इसके साथ में लगाएंगे और उसके ऑपोजिट मुंह में आपका FP प्रेशर का पामेंट मिलेंगे। यूनिवर्सल का जो FP प्रेशर का पामेंट है, तो मेरा, मैं तो पहले ही बोला इसको अनकपल करना है, ये पाइप इधर रह जाएगा, वो पाइप फ्री हो जाएगा। तो मेरा जो यूनिवर्सल कपलिंग जो है BY-PASS, उनके जो एपी का मुंह निकलेंगे, ये जो आपका पाइप है इस पाइप में लगा देंगे। तो क्या हो गया, मेरा BP प्रेशर इधर से घुसे है और FP से रन हो गया है। तो इस जो कोच है, इस कोच में एपी पाइप से मेरा BP प्रेशर का पाइप जा रहा है।
तो इस कोच में मैंने उधर से BP प्रेशर एपी पाइप के जरिए इसमें आपका BY-PASS से आ गया है और आने का बाद में ये आपका ये अच्छा गाड़ी है, ये इधर पाइप फट गया था तो ये पाइप इधर से मेरा प्रेशर और आएंगे नहीं। मेरा ये जो पाइप है इसमें से मैं उधर इनपुट किया है BP प्रेशर का पाइप, ये FP प्रेशर से निकलेंगे। इसके बाद में से आपका जो उधर से आए हैं ये FP PIPE में मेरा BP प्रेशर आए हैं, इसका आगे का कोच का BP प्रेशर इस कोच में मेरा एपी प्रेशर जो पाइप है उसमें से आए हैं और मेरा ये मुझे इधर एक लगाने पड़ेंगे एपी का पाम एंड वाला BY-PASS इधर एक लगाने का बाद में ऑपोजिट साइड जो होगा उनमें से BP का पाम एंड रहेंगे। तो ये वाला आपका BP का पाम एंड जब लगाने जाएंगे इसमें लगा दीजिए तो देखेंगे कि ये जो है आपका इसमें BP से आपका फिर से दूसरा कोच में आपका प्रेशर BP प्रेशर रन हो गया। ये जो मेरा इफेक्टिव कोच है इस कोच में मेरा क्या हुआ, BP प्रेशर बिल्कुल है ही नहीं। आपका ये कन्वेंशनल यूनिवर्सल कपलिंग के जरिया अगर आप लॉन्ग पाइप लगाते तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं था। तो अभी जब आप किए हैं तो अभी क्या हुआ बताएंगे। देखिए इसमें क्या है, आपका BP प्रेशर है ही नहीं, एपी प्रेशर भी नहीं है। तो इसमें क्या हुआ, एपी प्रेशर जो है, जो पाइप है उसमें BP प्रेशर एक कोच से पार होने का बाद में ये एपी पाइप से निकला हुआ है BP प्रेशर, उस आगे गाड़ी का जो BP प्रेशर है इसमें से एपी प्रेशर, क्योंकि इस कोच में एपी प्रेशर का पाइप से आया है BP प्रेशर, एपी प्रेशर नहीं है इसमें। तो आके ये एंड में आपका एपी पाइप कपल हुआ जो यूनिवर्सल कपलिंग का, दूसरा एंड में आपका BP का जो मुंह है BP का साथ में लग गया, तो फिर से मेरा BP प्रेशर दूसरा इसके पीछे सब गाड़ी में BP प्रेशर रन हो गया। ऑपरेशन करने का आगे आपको एक चीज आगे ही कर लेना होगा कि पाइप जब अब आपका उधर अनकपल किए होंगे, ये वाला BY-PASS जब लगा रहे हैं, लॉन्ग BY-PASS लगाने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं था, उनके लिए खाली आपका ये B C one two isolate और आपका इधर देखिए एपी का आइसोलेट है, ये आपका एपी आइसोलेटिंग कॉक है, इसको बंद कर देना था। और ये आपका देखिए टॉयलेट आइसोलेटिंग कॉक है, इसको आगे से ही बंद करना है, लेकिन आपको चारों बंद कर देना था। आप अगर इस तरीके के अगर यूनिवर्सल BY-PASS लगाते हैं तो फिर भी आपको ये चारों बंद करना पड़ेगा।
और अगर आप BP to BP pressure का जो लगाते हैं उसमें आपको ये पैनल बोर्ड का चारों आपको बंद करना पड़ेगा, क्योंकि आप लॉन्ग BY-PASS लगाते हैं तो उस गाड़ी का BP प्रेशर इस गाड़ी का थ्रू डाइवर्ट करके दूसरा कोच में चले जाते हैं, तो फिर ये तो डीवी पैनल बोर्ड वर्कलेस हो गया। तो आपको सभी पैनल बोर्ड को बंद करना, और हो सके तो ये जो आर चार्जर हैंडल है इसको भी आप उठा दीजिए। एक बात कहना जरूरी है, उस दिन जो गाड़ी अफेक्ट हुआ था उस गाड़ी का जो डीवी पैनल बोर्ड मैंने देखे थे वो B C one two isolate थे और टॉयलेट आइसोलेट थे, जैसे कि अभी भी इधर है, लेकिन एपी ऑन कंडीशन में थे। लेकिन अभी आप बोलिए कि एपी अगर ऑन कंडीशन में थे, इस गाड़ी का एपी जो पाइप है इनमें से मैंने जो यूनिवर्सल BY-PASS कपलर लगाए हैं, मैंने बोल रहा कि एपी पाइप से मेरा BP पाइप का प्रेशर जा रहे थे, तो मतलब BP पाइप का प्रेशर इसमें से कंटिन्यू हो रहे थे, तो ये एपी प्रेशर का लाइन में वो जुड़ा हुआ है तो वो आ रहे होंगे, और BP प्रेशर मेरा ये कॉमन ब्रैकेट पाइप में डीवी में आपको बैक आपको BP प्रेशर इधर आ रहे थे और आर चार्जर हैंडल भी उतरा हुआ था। ये काम आप मत करिए, क्योंकि जब भी होगा एपी प्रेशर भी बंद कर दीजिए, क्योंकि ये जब आप यूनिवर्सल BY-PASS लगा रहे हैं तो मेरा जो इस गाड़ी में तो मेरा एपी प्रेशर है ही नहीं, तो मेरा BP प्रेशर एपी पाइप से रन कर रहा है, तो एपी लाइन से ये इस तरफ में BP प्रेशर इस तरफ से घुस जाएंगे, और कोई भी कारण से इस तरफ में जैसे कि आपका ऑक्सिलरी रिजर्वर है, आप लोग जानते हैं कि ऑक्सिलरी रिजर्वर आपका एपी प्रेशर से भी चार्जिंग होता है और डीवी से भी चार्जिंग होता है, तो डीवी से जो चार्जिंग होता है BP प्रेशर लाइन होता है, तो ऑलरेडी इसमें BP प्रेशर का लाइन भी आ गया है। इसमें से कुछ भी प्रॉब्लम होगा गाड़ी फिर से आपका खड़ा हो जाएगा, या तो फिर ब्रेक बंडिंग भी आपको हो सकते थे अगर आप ये आइसोलेट नहीं करते। छोड़कर भी कुछ और प्रॉब्लम कर सकते थे, तो आपको ये ध्यान में देना चाहिए कि एपी भी बंद करना चाहिए और आपका जो दोनों पैनल बोर्ड है इस जो इफेक्टिव गाड़ी उसको बंद करना चाहिए, आर चार्जर हैंडल को भी उठा देना चाहिए। का गाड़ी जो था वो सिक्सटी के एम पी एच में रन करके मेरा टेक्सर पॉइंट तक आए थे। किस लिए, किस कारण से? एकमात्र कारण था कि ये मैंने यूनिवर्सल जो BY-PASS लगाए थे इनमें क्या हो गया, मेरा जो इफेक्टिव कोच थे उनमें मेरा एपी प्रेशर चला नहीं थे, तो एपी प्रेशर क्या हुआ, इंजन से आए एपी प्रेशर आठ नौ गाड़ी तक, इसके बाद में एपी प्रेशर का लाइन मैंने उधर काट के इस गाड़ी में एपी प्रेशर में जो पाइप था उसमें BP प्रेशर डाल दिए थे, और BP प्रेशर का जो एपी प्रेशर से जो BP लाइन आया तो ये मेरा एपी पाइप से निकला हुआ था, तो उधर से मेरा एपी प्रेशर और बाकी जो गाड़ी थे उनमें कहाँ जाएंगे, एपी प्रेशर मतलब पीछे गाड़ी में एपी प्रेशर नामुमकिन थे जाना। तो इसमें क्या हो गया, मेरे आप लोग जानते हैं कि LHB गाड़ी में इस तरीका के एडजस्ट करके ये एयर बेलो और स्प्रिंग सिस्टम के गाड़ी मिला जुला रहता है। तो ये इसमें एपी प्रेशर रहते हैं तो एपी प्रेशर पकड़ लीजिए कि सामने जितना गाड़ी थे वो अगर एपी चला के रखते हैं तो आपको क्या होगा कि इस गाड़ी में जो भी बेलो है उसको प्रेशर मिल रहा है। ये जो इफेक्टिव कोच है, ये देखिए ये इफेक्टिव कोच थे, मैंने जो एग्जांपल दिखा रहे हैं उसमें एयर बेलो है, मतलब इसमें एपी प्रेशर आना ही नामुमकिन था, तो ये गाड़ी का जो बेलो है ये बढ़ जाएंगे। तो इसके बाद में भी मेरा जो इस गाड़ी के बाद में जो इस तरह में जो और बीस चौदह पंद्रह गाड़ी जो होंगे तो ये जो है इनमें जो एयर बेलो है सब में एपी प्रेशर नहीं रहेंगे, तो ये क्या हो गया, रेक अनफिट हो जाएंगे। तो इस तरीका के आपको तभी केएमपीएच अंडर आते हैं। अभी आप लोगों को पता चल गया कि इफेक्टिव कोच अगर एयर बेलो होते हैं, अगर आप इस तरीका के आप BY-PASS कपलर लगाते हैं तो प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम यही है कि गाड़ी सिक्सटी के एम पी एच के अंडर में आ जाते हैं। अगर आप लॉन्ग BY-PASS लगाते थे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होते थे, आपका गाड़ी कोई के एम पी एच अंडर नहीं होते थे। हाँ ठीक है, भले बात है कि आप 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर 50 किलोमीटर से आप टेक्सर पॉइंट मिल जाता है। ऐसी भी तो कभी हो सकता है कि बहुत दूरी में टेक्सर पॉइंट है और सिक्सटी के एम पी एच में गाड़ी को लेके जाना और उसमें से डिटेंशन भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। मतलब आप लोगों ने जब भी इस तरीके का कुछ प्रॉब्लम होगा तो कोशिश करेंगे पाइप बास्ट होने से पाइप लगाने के लिए। अगर पाइप बास्ट नहीं हो, पाइप बास्ट होता है आप कुछ कर नहीं पाते हैं तो लॉन्ग BY-PASS जो है उनको यूज़ करने के लिए, और LHB कोच में आप अवॉइड करने का कोशिश करेंगे कि यूनिवर्सल जो BY-PASS है इनको आप यूज़ करने के लिए। अगर आपका पास कोई उपाय नहीं है सेक्शन क्लियर करने के लिए तो वो आप किस तरीके से करेंगे और क्या करना था इसके बारे में मैं चर्चा किए हुए है। मेरा आशा है कि आप लोग इस तरीके से मेरा ये जो BY-PASS का बारे में जो बात की है इसमें आप लोग कुछ ना कुछ समझ पाए होंगे। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक दीजिए, कमेंट बॉक्स में कुछ जानकारी से कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतजार करिए। चैनल पर नया तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करिए और स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। Thank you watching for my video and have a good day.